बिस्मिल्लायरहमानरहीम आज के लेक्चर्स के अंदा हम थर्मोर्यागुलेशन इन मैमल्स के बारे में बात करेंगे भी थर्मोर्यागुलेशन किसे कखा था हमने वेश्टी रागुलेशन ओफ बारी टंप्रेशर्र के बारे नाहिक किसे चोप्ता आज हम इसके देखेंगे वेश्टी की मैमल्स में इसकी इंघ्जाम्पल आज उसे हमें किस तरह होता ऐसे इससे पढ़ने से पहले हम एक चोछा जाएसा कंसर्प पढ़ेंगे मसंद इस्ट इसी को हम क्या कहते हैं थर्मो रेगुलेशन। स्ट्डी करेंगे तर्मो रेगुलेशन अनिमल्स और इंवार्मेट के द्म्यान किस तरह होती है। इन्वाइरमेंट के दुम्याद, इनकी तो regulation के कहने के adaptations पढ़ेंगे किस तरह environment के अंदर animals survive करते हैं, इसके अंदर हमें थीन किसम के adaptations मिलेंगी, सबसे पहले जो उनसी है, that is structural adaptation, ठीक है यह इसके अंदर हमने क्या पढ़ना है, इन्वाइरमेंट में सर्वाइब कर रहा है, वो थर्मो रेगुलेशन के कोई ना कोई adaptations के जरीए सर्वाइब करता है, adaptation से क्या हम रहात है कि जहरीव बात है, कि जो harsh temperature changes होती है, उसके वज़ाद से, जो कहलें के environment के लिए सर्वाइब करने के लिए जो organism अपने अंदर तबदीलियां लाते हैं, उसे हम adaptations कहते हैं, तो इसकी सबसे पहले एग्जेंपल हम पढ़ेंगे, that is structural adaptations, structure से क्या मराद है कि उनके anatomy के अंदर ऐसा फरक आया है, So structure में anatomy आती है, अगर हम देखें एक side पर आपको नज़रा आ रहे हैं, इसे हम कहते हैं pledge ठीक है, आपने भूस से जानरों के उपर खाल के बाल देखे होंगे, इसकी हमेंज की तो उपर नहीं होते इतने, लेकिन जो भी कहलें के grazing animals होते हैं या जो शिकारी animals mostly उनके पर आपको इस तरह की बाल नज़राएंगे, तो यह इसका structure adaptation है, structure adaptation किस चीज के लिए, कि यह protect करती है harsh temperature से ठीक है, यानि पिलेज हों से act like an insulator, इसे आपको कह सकते हो, insulator ठीक है यानि इसके अंदर heat के transfer को रोखने की कोशिच करेगी, यह structure adaptation इसके लावा paint पिलेज के लावा आपके पास मसरी यहां पर को नज़रा, that is sweating ठीक है यानि जो sweat glands होते हैं, यानि यह first one हो जाएगा, पिलेज, second one क्या हो जाएगा, sweat glands, sweat glands किसे कहते हैं बला, पसीने के जब glands होते हैं, so यह भी structurally आपकी body के अंदर present है, जो के thermoregulation के लिए help करेंगा, होती है, dense layer होती है, इनकी काफी मूटी tie होती है, और set glands हो गए, third one lungs है, जिसके जरीए आप सांस लेते हो, आप सांस के जरीए क्या करते हो, evaporation हो रही होती है, basically अंदर lungs के अंदर evaporation होती है, evaporation के वज़से cooling होती है, अब evaporation आपको पता होती है के loss of water के water evaporate होता है, जिसके विसके क्या feel होगा cooling generate होगी, ठीक है, तो यह भी, इस cooling को बाद कर पैंटिंग का नाम भी देते हैं, के high temperature, sorry जब temperature ज़्यादा होता है, जब बहुत ज़्यादा आप exercise करते हैं, इसके क्या होता है, के आपका body temperature ज़्यादा होता होता है, आप जोर दूर से सांस लेते हो, इसे आप हांपना भी कहते हो, ठीक है, so हांपने से भी आप कहलें के lungs जोंस हैं, वह नहीं उसके अंदर thermoregradation के अंदर help करते हैं, तो यह होगी structure adaptation, फिर कुछ physiological adaptation है, ठीक है, कि आपकी body के अंदर physiological adaptation होता है, second one are physiological adaptation, physiological adaptation में एक तो आपको सामने अधर आ रहे हैं कि यहां पे नीचे diagram में, vasodilation आ रही है, so यह vasoconstriction है, यह vasodilation है कि गर्मियों के मोसम के अंदर, when there is, कहलें कि cool, जब cool होगा outside, so यह vasoconstriction करेगा, और जब बाहर हाट होगा environment, ठीक है, कि बाहर का temperature ज़्यादा होगा, वाइज़ डालेशन होगी, वाइज़ डालेशन से क्या होती है, कि एपिटर में इसे heat loss हो रही होती है, कि इसका surface रही किसम का बढ़ जाता है, ज़्यादा heat loss होती है, कहलें कि by conduct out होती है, ठीक है, इसके लावा यह नहीं, इसे आपको कहूँ के वाइज़ डालेशन, फ्रस्ट पॉइंट हो जाए, कि आपको नजर आ रहा है, इसे हम fluffing कहते है, fluffing of animals, ठीक है, आपने वैसे भी देखा हो कि जो प्रिंदे होते हैं, खास तोर पर, वो कभी-कभी अपने जो फर होते हैं, अपने जो पर होते हैं, इन्हें फेलाते हैं बहुत हैं, ताकि होती हिए इसके रहे होते हैं इसके इसने हिर्ण के करने कहने करें के इसके और हीट कने ही जाहिए, हीटकर को यह प्रमोड करते हैं, इसके रहावाद को थे हैं, सब्लाभ क्रीति निलम्ट के जाइए, लिए आपने नाम सेवागा कपपाना ठीक है शीवरिंग नाम सेवेट जब भी जो जात ठंड होती है उस टेम हम शीवरिंग करते ले भी एक किसम के फिजिलोजिकल अडाप्टेशन थे थर्ड वन आप क्या यूज करेंगे शीवरिंग को और दूमें का कहेंगे बहला कप कपाना शीवरिंग ठीक है यहीं आप सर्दियों में मुस्ली शीवरिंग करते हैं इसके लावा कुछ बहले अडाप्टेशन भी होते हैं थे जब वह जब जब गर्मी होती है तो लीजर क्या करती है सन बात लेती है ठीक है इसे हम के कहते हैं सन बात तो यह जो फॉर्ट धर्ड वन ओडपटेशन होगी इससे हम भी है टािडर अडप्य जब वैसे में जब जादा करते हैं अगर सर्दि और दूप में खड़ा लेना पसंद करता है तो यह सारा बुइवर अडपटेशन घे कहले के जो समीट होते है इस लिए उसके मताबिक अपनी position change करते रहते हैं सब्सक्राइब बाहर ठंड है if it feels cool outside बाहर cool feel करती है तो यह sun बाज को promote करेगी laser zone से है और जब इसे ज़्यादा गर्मी लगती है तो यह साहे में चले जाती है इसके लावा body postures होते हैं ठीक है body postures हम change करते रहते हैं या हमारे body postures बाज कर इस तरह होते हैं कि हम heat dissipate कर रहे होते हैं या फिर heat conserve करते हैं यह भी कहलेंगे behavioral adaptations हो जाएंगे यह कुछ adaptation है जिसके दर यह heat कहलेंगे regulate होती है environment और animals के दिर्मियार जिसके अंदर हमारा पस structure adaptations होगी जिसमें पिलेज, sweat glands और lungs का फंक्शन बढ़ा जिसमें almost animals की properties में आथ और behavioral adaptations है behavior के साफ से ठीक है इसे मैं complete कर रहे हैं behavioral adaptations तो उसमें यह था कि मसलिल सन बाथिंग होती है like सर्दी के दिनों में और body postures चेंज रहते हैं जिसमें behavioral adaptations होती है अब हम अपने जो topic है actual topic उसकी तरफ चलेंगे वह हमारा topic क्या है बहला thermoregulation in mammals say thermo तो ती है चाहेगा so thermoregulation again मैं आपको बता रहा हूं क्या होता है बहला thermoregulation it is regulation of temperature thermoregulation in mammals के बारे में बात करेंगे mammals की best example जो हमसे है humans आ जाते है तो यह बीजार में रखेंगे में humans being care पर यह चीज़ सारी apply होगी या एक तो मैं sparing mistake बहुत कर रहा हूं so mammals stands for humans also okay mammals की family में humans भी आती है so mammals की अगर में properties देखें तो उसके अंदर आपको पता है the vertebrates हैं इसके लाव four limbs होती है mostly और body covered with sometimes pillage होती है या फिर fatty layers होती है हमारी skin के अंदर तो यह कुछ features आपको पताना चाहिए इसके लाब regulatory strategies देखते है regulatory strategies आप गहेंगे regulatory strategies क्या है कि मुख्लिफ temperature के अंदर body क्या क्या कह सकते हैं कि phenomenon करते हैं जिसके तरिये से इसका temperature बैलास तामसन जब बहुत अदर ठंड हो like man will feel cool outside ठीक है जब cool हो so we start shivering ठीक है cooling से क्या start हो जाती है shivering और इस shivering से again temperature generate होता है say so इस सारे process जिसके तरिये temperature generate हो इससे हम कहते हैं shivering thermogenesis shivering thermogenesis अब एकिसम की regulatory strategy बाड़ी के बाहर कूल होगा so body shivering start करेगी और इसके दरिये कहलें के heat generate होगी इसके लगा कुछ non shivering thermogenesis भी होते हैं मसलिए नौन शीवरिंग thermogenesis में रहाद क्या है metabolic ठीक है कि वह हीड जो metabolically heat develop होगी metabolic heat generation so इसे हम non shivering thermogenesis में कह देंगे say it will be non shivering so यह दो किसम की कहलें के strategies है जो के body use कर सकती है और mostly हमारे body को temperature रहेगा वो कितने में रहेगा वेशा 36 से 38 के दिर में 36 से 38 degrees निगर यह temperature range है so 36 से नीचे नहीं जा सकता और 38 से open नहीं जाएगा इसके अगर ऐसा होता है तो हमारे जो proteins हैं वो function अपना stop कर देंगी ठीक है अब बाज proteins thermosensitive होती हैं बहुत जाता है बाज कहने के परदाश भी करते हैं जो हमारे limbs का temperature होता है नहीं हाथ पाओं का तो यह low होता है से लेकिन जो vital organs होते हैं हमारे body के अंदर like hurt हो गया इनका temperature maintain करना बहुत ज़रूरी हो जाता है सही क्योंकि उसके बगार अगर temperature बहुत ज़रूरी हो जाता है तो इनके functioning temperature के अंदर classification cases है so mammals या humans are indotherm they have to regulate their temperature अब हम देखते हैं यह नहीं regulate करते किस तरह हैं so indotherms and they have to regulate body temperature so regulation के लिए यहां पर एक डियाग्रान है आपके सामने so इसमें आप देख सकते हैं दोनों conditions है condition number one जब temperature low है and condition number two of temperature high है so start करते हैं condition number one से जब temperature low होता है so यह करेगा oh sorry मैं यहां पर कर गया कि basically conditions यह नहीं है conditions यहां पर है यह नार्मल temperature है so अगर मसलें यह थर्टी सिक्स से थर्टी एट तक टंपरेचर है so farisable अगर टंपरेचर जोंसा है वह 40 हो जाता है यह temperature बढ़ रहा है if temperature goes to 40 degrees centigrade it will send message towards brain ठीक है यह अपने brain की तर्व message send करेगा brain यह जो से अब thermostat भी कह सकते हैं ठीक है यह hypothalamus होता है इसके ब्रेन के अंदर जिसके अंदर thermostat built-in होता है thermostat के मरात है कि जो main और कहलें के center है हमने कहा था ना कि homostasis के तीन चीज़ें होती है एक receptors होते हैं फिर बीच में control center होता है और इसके लावा यह effectors है ठीक है यह रिसेप्टर से message आएगा brain की तरफ brain इससे sense करके effectors की तरफ message send करते है effectors में में आपस like skin blood vessels है इसके लावा sweat plants है अगर temperature ज्यादा है तो sweat plants open हो जाएंगे और vasodilation हो जाएगी ठीक है दूसरा क्या काम होगा vasodilation दोनों की वजह से क्या होगा कि vibration होगी वप्रेशन से cooling होगी body temperature वापिस नार्मल आ ले आज second case पढ़ता है कि जब temperature हों साभ वो 36 से blow चला जाएगा था मसला अगर हम कहें जी 34 degree centigrade पर जा रहे है 34 degree centigrade के लिए क्या होगा कि again message आएगा brain को brain इसके against response जनेट करेगी लाइक तो वैज़ो कंस्टिक्शन करतेगी कि water loss को या कहलेंगे जो heat dissipation हो रही थी heat loss हो रहा था उसे रोका जाए और साथ-साथ muscles को activate करेगी कि वो shivering thermogenesis करे या metabolic thermogenesis करें डिपेंड करता है अगर extreme condition है तो shivering start हो जाती है अगर वैसे metabolically heat generate वह से 30 के वैसे body temperature rise हो जाएगा तो यह सारा बीच में जो सो mechanism चल रहे से feedback mechanism कहते हैं ठीक है किस तरह बला मसंद सबसे पहले कहलें कि sensory organs होते हैं अब sensory organs का प्थरब बोता idea होना चाहिए मसंद यहां पर मैं एक person बनाता हूं like so like this is a guy complete करता हूं यह इसकी आंखे हैं करते हैं जादा चोटी बनाता हूं यह यह एक कह लेकर जी आदमी है से सो इसको बाहर से feel होगा है it will feel cool ठीक है फिर यहां से message उनसा है वो brain की तरफ जाएगा जो कि इसका control system है फिर brain message करेगा again effectors की तरफ तो इस तरह नहीं यह थर्मो जाने से जगरा होता है तो receptors कहां पर होते है feeling कहां पर होती है basically skin पर skin message किसे भेज़ेगी brain को brain से message किदर आएगा muscles में muscles में आएगा या फिर blood vessels में आएगा ठीक है कि muscles shivering start कर देंगे और blood vessels सुकर जाती है ठीक है कि सर्दियों के अंदर या जब ठंड होती है बाहर तो इस तरह अगर बाहर गर्मी है तो हमारी skin feel करेगी brain को message न करेगी brain फिर आगे vasodilation कर देंगा blood vessels यहां पर कहलें के बाहर फैल जाएंगी ठीक है vasodilation ताकर जाद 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 ही dissipate हो और साथ-सद कहलें के sweat glands भी होते हैं वह भी activate हो जाएंगे इसके जरी से body temperature evaporation के जरीए तुबारा decrease हो जाएगा तो यह feedback mechanism होता है कि एक दुसरे को feedback मिलती है मसल स्किन से brain को feedback जा रही है फिर brain अपनी feedback muscles को भेज रहा है और एक दफार जब कहलें के अच्छा इसमें चलें मैं यहां पर बताता हूं मसल यह जो feedback है यह से brain के तरफ गई brain से आगे से यह कहलाती है positive feedback सो कोई नों को process initiate कर रहा है ठीक है इसको हम क्या कहेंगे positive feedback feedback की दो types होती है न कि कोई आपको ऐसी feedback देता है जिसके दरीए से आप आगे बढ़ते हैं मसले कोई आपको शाबाश देता है यह positive feedback है से आप उसी काम को जारी रखते हो या अगले दफ़ा भी उसके बारे में कोशिश करते हो सो बाद दफ़ा क्या होता है कि कोई उस काम को रोग देता है मसले यह जब body temperature maintain हो जाएगा ना सो यह फिर negative feedback देगा कि भाई जो हम काम करें थे वह मुकमल हो गया सब इस काम को बंद होना चाहिए सो यह negative feedback सो यह feedback के भी दो process हो जाते है positive feedback जो किसी process को promote करेगा और negative feedback जो किसी process को रोगेगा यह जब imbalance temperature so positive feedback गया brain को brain ने फिर आगे message effector से deliver किया उन्होंने अपना response जनेरेट किया response की result में जब temperature balance हो गया so इसे हम कहलेंगे अब feedback process complete हो गया सभी पहले positive feedback था फिर negative similarly यहां पर भी है कि यह जो से है positive feedback होगा सारा like यह message है का brain को brain से blood vessels पर और फिर जब एक दोफ़ा temperature maintain हो जाएगा again यह जो से negative feedback होगा say so यह feedback process होता है जो basically पीछे run कर रहा होता है और इस तरह वो sensors को control system को effectors को कहलेंगे coordinate करवाता है feedback mechanism के इस feedback mechanism के तरह सबसे important चीज़ है that is brain ठीक है जिसे हम control center भी कहते हैं say इसे हम control center भी कहते है so control center का ही link होता है feedback से ठीक है कि इससे कहलेंगे feedback मिलती है पीछे feedback देंगे शुरू में feedback कहां से बला कौन देगा feedback sensors होंगे ठीक है sensors feedback control center को देंगे control center अपनी feedback आगे deliver करेगा effectors को ठीक है और effectors अपना काम कर लेंगे so यह यह भी feedback है और यह यह कहलें के feedback effectors को आगी फिर जब अपना काम complete हो जाएगा फिर इसके process को shut कर देगा say so यहाँ पर control center कौन है hypothalamus ठीक है कौन है hypothalamus जो के आपके कहलें के जी hind brain का part है hypothalamus brain में मुझूद होता है इसे हम thermostat भी कहते हैं ठीक है feelings center भी काफी इसके function है एक function इसका thermostat भी है thermostat कहते हैं उस machine को जो के temperature को control कर सके सो हमारी body के जो machine है hypothalamus जो के हमारे कहलें के body के अंदे मुझूद है say so इस तरह कहलें कि यह topic cover हो गए कि किस तरह thermoregulation होती है say जिसके अंदर हमारे skin से जो के sensors हैं फिर control center फिर आगे blood vessels उनका response कर रहा है और muscles गयरा ठीक अब last में एक topic आता है pyrexia pyrexia के बारे में आप नहीं पारे मांते होंगे pyrexia केहते हैं fever को ठीक है fever जिसे आप उर्दो में बखार कहते हैं ठीक सो कभी आपका गला खराब हो या कोई बीमारी हो तो आप फिवर फील होता है से जिसके जिसे आप बखार के अकसर बीमारी में बखार हो जाता है तो यह बुखार होता है क्यों है कि सबसे पहले तो बिमारी होती है ठीक है लाइक डिजीज है डिजीज कब होती है कोई जरसीम ठीक है लाइक मैं कहता हूं पैथोजीन जरसीम को कहते हैं पैथोजीन आपकी बाडी में इंटर होगा ठीक है बाडी से मराद नहीं वो फार इज हमारी जिसम है उसके पिरोगेंस रेस्पॉइन करता है हमारी क्याने के बाडी इसके इसके रिस्पॉउंस के ciğimicle होते हैं में पैरोगेंस कहाते हैं ठीक है और ये पाइरोगेंस करते हैं कि बाड़ी टंपरेचर बढ़ा दे ये सब्सक्राइब का जो वार्डी टंप्रेचर होता है यह राएक है एक टंप्रेचर जो उनसा है वह बढ़ जाता है सो यह नहीं क्या हुआ कि पैथोजिन को जरह से हमारी बाडी में इंटरोए पर उसके अगेंस बाडी ने पाइरोजिन्स रिलीज किये और पाइरोजिन्स ने फिर बाडी टंपेटर को इंग्रीज कर दिया और इस कंडिशन को हम पारेक्जिया या फीवर कहते हैं ठीक है और तो जो गिलोगद केनेदर लिको साइड़ रिलीज करते हैं जो के बारि टंपेटर को को बढ़ा देंगे रहना बढ़ता था बढ़ता है जाहर ही बात है पालोजिन्स ने अगे बाड़न को पार तोड़ी सी अपर लावल पर चले जाती है नहीं वो थर्टी एट से बाफ थर्टी एट थर्टी नाइं डिकर सेंडिकर तक टम्परिचर को मैंटेन रखेगा और यह पार जिया यह फिवर जो होता है बाड़ी के लिक्सान दे नहीं होता यह यह जो टमपरिचर इस यूसफु बारे में तो अब हम रवायज करते हैं शुरू से हमने क्या क्या है इस यह फिर बढ़ा हमने स्टार कि थी इसके इंट्रॉक्षिन हमने का जी थर्मो डैगूरेशन बारी टमप्रेचर और मैमस की एकशाप्ल में हम हम को कवर करेंगे तो इससे पहले हम एक छोटा से टाफि देखिया हमने फार जेमपल पिलेश था कि जानवर के जिसम पर बाल की तैह होती है बोटी सीस के लवाए स्वेट ग्लैंट्स माझ जिसमें पसीनों की ग्लैंट्स होते हैं लंग्स थोड़े बहुत मोडिफाइड है हमारे के वह वह एपरेशन जरी कूलिंग कर सकते हैं फि से मराद किया कि वह अपने फीदर्स को एक दम फिला लेते हैं ठीक है ताकि जाए-जादा इसमें से एर क्रास्प करे और वैपरेशन हो और फिर इसमें हीट डैसीपेट हो सकी हीट लास हो सकी और फिर शीवरिंग है कि कप कपाना कि के अगर बहुत जादा टंपरिचर बाह जो लीजर्स होती है ठीक है यह लीजर्स की इसक लिए बहुता है कि अधर सबस्क्राइब के बात लेती और इसके बार इसलिए जादा गरमी हो तो हम सर पे हात रख लेते हैं कुछ चीज़ रख लेता कि गर्मी से बचा जाएक तो यह बाड़ी पॉस्टियुए कहरा आए फिर thermodegradation mammals की बात की जिसमें human की example दी तो इसमें regulated status through study की मसला shevering thermogenesis हो सकती है non-shevering thermogenesis हो सकती है और body temperature की जिए 36-38 degree centigrade so if cooling होगी तो shevering start हो जेगी और इसके लावा metabolic heat भी generate होती है सु क्योंकि हम इंडो थरम्स है तो हमें temperature regulate करना पड़ेगा उसके लिए सारा mechanism है जिसके अंदर हमारा जो thermostat है that is hypothalamus located in brain ठीक है brain brain के अंदर मुझूद होगा जो कि सारा function को control कर रहा होता है पर इसमें feedback mechanism पढ़ा किस तरह skin detect करते है अपना feedback brain के तरफ भेजेगा brain अपना feedback आगे muscles को भेजेगा muscles body temperature regulate करेंगे और sweat glands भी हो सकता है गर्मियों में जब गर्मी फील होगी sweat glands और vasodilation होगी और जब सर्दी फील होगी vasoconstriction हो जाएगी और फिर या फिर एक्स्ट्रीम करनेशन के दर शीवरिंग स्टार्ट होगी कि आप कप कपाने लगते हैं जिस तरह दांत बर्जते हैं आपने सुनों का नाव से ही है सो यह feedback mechanism हो गया और फिर लास्ट में पैरेक्स जिया पड़ा कि जब कोई pathogen है ने कोई जरसीम जिसम में दाखिल होता है ब्लड में तो लिको सट जो डबली बीस होता है यह इसके अगेंस पाइरोजिंस बनाते हैं पाइरोजिंस फिर हैपोथालमेस को थोड़ा हाई रेंज बेसे बाड़ टमपरिचर बढ़ जाता है और यह बाड़ टमपरिचर नुकसान दे नहीं होता बलके जिसम के लिए फा झाल झाल